नमस्कार, ek news24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी। Pm Modi को आदर्श मानने वाले पवन सिंह के सामने खुद Pm Modi चुनौती बनकर खड़े हैं। जी हां, पवन सिंह ने कहा था कि Pm Modi इंसान नहीं बल्कि भगवान है और साथ ही साथ पवन सिंह ने यह भी कहा था कि काराकाट की जनता मोदी को जिताए, पवन सिंह का साथ दे और मोदी के साथ ही रहे। लेकिन ये बात समझ में नहीं आ रही है मुझे, क्या जनता भी इस मामले को लेकर कंफ्यूज है कि पवन सिंह एक तरफ मोदी को लेकर यानी Pm Modi को लेकर चर्चा करते हैं कि उनको आदर्श मानते हैं, उनके बनाए हुए मार्ग पर चलते हैं और साथ ही Pm Modi को हीरो तक मानते हैं पवन सिंह। वहीं पर एनडीए के विरुद्ध पवन सिंह निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर Karakat Lok Sabha क्षेत्र में चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसे में चर्चा ये हो रही है कि पवन सिंह के विरोध में अब Pm Modi Karakat Lok Sabha क्षेत्र पहुंचने वाले हैं और वहां पर अब सियासी घमासान जो है वो तेज होने वाली है। एक तरफ जहां पर ये कयास लगाए जा रहे थे कि एनडीए के तरफ से उपेंद्र कुशवाहा की मुश्किलें बढ़ाने वाले पवन सिंह सिर्फ और सिर्फ Karakat Lok Sabha क्षेत्र पर डटे रहेंगे, चाहे भाजपा किसी भी तरह की कोशिश कर ले, पवन सिंह चुनावी मैदान से हटने वाले नहीं है। लेकिन एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा ने भी हाल ही फिलहाल में यह बयान दिया था कि पार्टी के शीर्ष नेतृत्व Karakat Lok Sabha क्षेत्र पहुंचेंगे और चुनाव जैसे जैसे नजदीक बढ़ेगा, मतदान की घड़ी के समय कहीं ना कहीं Karakat Lok Sabha क्षेत्र में तूफान आने वाला है और यहाँ पर तूफान किसके पक्ष में होगा वो है उपेंद्र कुशवाहा। ये बात काफी चर्चा में बनी हुई थी। वहीं पर एक तरफ देखा जाए कि Karakat Lok Sabha क्षेत्र में मुकाबला त्रिकोणीय है। देख सकते हैं आप कि एनडीए की तरफ से उपेंद्र कुशवाहा है, वहीं पर महागठबंधन की तरफ से राजा राम सिंह है और निर्दलीय प्रत्याशी मशहूर नाम पवन सिंह है। जी हां, पवन सिंह को लेकर चर्चा का बाजार काफी गर्म था। एक तरफ कुछ ही दिन पहले उनकी मां ने भी नामांकन दाखिल कर लिया था, लेकिन उस पर भी अब जो प्रश्न चिन्ह लगा था वो वापस हटते हुए ये साबित हो चुका है कि उनकी मां Karakat Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव नहीं लड़ने वाली है। हालांकि भाजपा के तमाम कोशिश के बाद भी पवन सिंह Karakat Lok Sabha क्षेत्र में डटे रहे। उनका कहना है कि मैं यहां से हिलने वाला नहीं हूं। हालांकि भाजपा चाहती है कि पवन सिंह Karakat Lok Sabha क्षेत्र से अपना नामांकन वापस ले ले, अभी भी समय है। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि पवन सिंह जहां पर जनता के बीच में हिट नजर आ रहे हैं, तो वहीं पर उपेंद्र कुशवाहा के लिए भाजपा पहुंचकर उपेंद्र कुशवाहा को Karakat Lok Sabha Seat में फिट करने की कोशिश करेगी। यानी ये फिट और हिट का जंग Karakat Lok Sabha क्षेत्र में जारी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि क्या कुछ मामला है। जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा था कि पवन सिंह के सामने चुनौती बनकर Narendra Modi Karakat Lok Sabha क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। जी हां, इसका ऐलान हो चुका है। बता दें आपको कि 25 मई को पीएम Narendra Modi बिहार आएंगे और बिहार में 25 मई को जो स्केड्यूल है उसके हिसाब से आपको बताएं तो पहले बक्सर और पाटलिपुत्र को कवर करने के बाद अब सीधे सीधे पवन सिंह जो हैं के लिए, पवन सिंह के खिलाफ कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि Pm Modi काराकाट क्षेत्र पहुंचेंगे और उसके बाद वहां पर जनसभा संबोधित करेंगे। महारैली होने के बाद यह कयास लगाया जा रहा है कि अब Karakat Lok Sabha क्षेत्र में इस बार 2024 की जीत जो है वो उपेंद्र कुशवाहा के पक्ष में जा सकता है। चलिए आगे और भी जानकारी आपको दे ही देते हैं। ऐसा माना जा रहा है कि जब Pm Modi Karakat Lok Sabha क्षेत्र पहुंचेंगे तो उसके बाद पवन सिंह की हिट स्टोरी अब कहीं ना कहीं Karakat Lok Sabha Seat पर फिट नहीं होने वाली है और फिट में उपेंद्र कुशवाहा का नाम जुड़ने वाला है। अब ये हिट और फिट का जो जवाब है वो जनता भी सरेआम सोशल मीडिया पर दे रही है। उनका कहना है कि चाहे लाख कोशिश कर ले, पवन सिंह जीतने वाले हैं। वहीं पर उपेंद्र कुशवाहा के पक्ष में वोटर्स का कहना है कि इस बार Karakat Lok Sabha क्षेत्र में जैसा कि उपेंद्र कुशवाहा शिक्षा पर जोर देते आए हैं और इसी वजह से Karakat Lok Sabha क्षेत्र में ऐसे ही नेता को चुनने का इस बार प्रयास है। और वहीं पर नाम जो सबसे आगे आता है चर्चा में वो है उपेंद्र कुशवाहा। राजा राम सिंह की बात करें तो उनकी लहर थोड़ी कम नजर आ रही है क्योंकि दो नाम के बीच में राजा राम सिंह फंस चुके हैं। पहला नाम है उपेंद्र कुशवाहा और दूसरा नाम है पवन सिंह। हालांकि आप इसको फिर बदल कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, पहले नाम पे पवन सिंह को भी रख सकते हैं और दूसरे नाम पर उपेंद्र कुशवाहा को भी रख सकते हैं। लेकिन ये चर्चा के बाजार के बीच में जैसे ही Pm Modi का नाम आ रहा है उसके बाद से चर्चा बढ़ गई है। उपेंद्र कुशवाहा के चेहरे पर मुस्कुराहट साफ तौर पर नजर आ रही है जैसे ही ये बात सामने आई कि Pm Modi 25 मई को बिहार दौरे पर आएंगे। बक्सर और पाटलिपुत्र के बाद Karakat Lok Sabha क्षेत्र ही उनका टारगेट होगा और वहां पर पहुंचकर जनसभा को संबोधित करेंगे। हालांकि इस बीच में बीच में काफी सियासत तेज है, लेकिन जनता का मानना है कि इस बार मोदी लहर है, लेकिन जहां पर नाम पवन सिंह का आ जाता है तो बिहार की जनता उन्हें भी चूज कर सकती है। इन दोनों के बीच में संशय बना हुआ है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह हो जा रही है कि पवन सिंह खुद बीजेपी के सपोर्ट में नजर है, हालांकि उपेंद्र कुशवाहा के सपोर्ट में नहीं है, अलग बात है। आरएलएम के टिकट पर उपेंद्र कुशवाहा लड़ रहे हैं, एनडीए गठबंधन के तरफ जरूर तरफ से जरूर है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह हो जा रही है कि उपेंद्र कुशवाहा ना कि भाजपा के पार्टी से है और ना ही अन्य पार्टी से है, यानी कह सकते हैं कि आरएलएम पार्टी को लेकर पवन सिंह का ये मानना है कि इनका वजूद Karakat Lok Sabha Seat पर नहीं है। हालांकि इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को आप हमारे यूट्यूब चैनल ek news24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।